बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज आपको रेसिपी देने वाली हूँ बर्गर बन की। तो मैंने उसके लिए ले लिया है हाफ़ कप पानी। ये पैन प्री हीटेड है, इसमें डाल देंगे हाफ़ कप पानी और है टू टेबल स्पून मैदा। ये डाल देंगे इसमें और एक अच्छा सा मिक्सचर बना लेंगे। ये स्मूथ सा मिक्सचर बन जाएगा हमारा। ये देखिए, ऐसे मिक्सचर बना लेंगे और इसको अलग कटोरी में निकाल कर रख लेंगे। अब मैं डो की तैयारी कर लूँगी। इसमें मैंने लिया है दो कप मैदा और ये वही मिक्सचर है जो अभी बनाया है। टू टी टू टीस्पून यीस्ट लिया है, थ्री टेबल स्पून चीनी, हाफ़ कप पानी, वार्म वाटर है ये, three tablespoon milk powder, half teaspoon नमक और थ्री टेबल स्पून ऑयल। तो हम एक बाउल लेंगे, उसमें मैं नीम गर्म पानी डाल दूँगी जो हाफ़ कप हमारे पास रखा हुआ है। ये नीम गर्म पानी है, ये डाल देंगे। इसमें हम थ्री टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। ये डाल दिया, ईस्ट डाल देंगे, नमक डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करके इसको हम रेस्ट देंगे राइज़ होने तक। राइज़ हो गया है ये, ये देखिए। अब मैंने इसमें मिल्क पाउडर डाल दिया है थ्री टेबल स्पून और जो हमारे पास मैदा था दो कप वो डाल दिया है और इसको थोड़ा सा मिक्स करके ये जो मिक्सचर बनाया था हमने ये डाल देंगे। अब इसको हाथ की मदद से अच्छी सी डो लगा लेंगे। ये चिपकेगा लेकिन हमें इस पर वर्क करते जाना है, फिर ये स्मूथ हो जाएगा। वो आप वर्क करते जाएंगे तो ये स्मूथ होता जाएगा। ये देखिए मैंने लगा लिया है और ये चिपक रहा था। अब इसमें मैं थ्री टेबल स्पून ऑयल डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे में ऑयल को। देखिए इसकी डो जितनी नरम बनेगी उतना ही हमारे बन नरम बनेंगे, अच्छे बनेंगे। इसकी डो को हम नरम बनाना है, हमें नरम गूंदेंगे इसको।
ये देखिए मैंने ऑयल पूरे में लगा लिया है, अच्छे से अंदर तक मिक्स कर दिया है। अब इसको शेल्फ पर मैं ऑयल ग्रीस करके अब इस पर वर्क करेंगे। हाथों पे भी ऑयल लग जाएगा तो इसको हम मसलते जाएंगे और ये स्मूथ होता जाएगा। ये देखिए स्मूथ होता जा रहा है ये। ये स्टेप हमें जब तक करना है जब तक ये स्मूथ ना हो जाए। ये देखिए स्मूथ हो गया ये और चिपकना भी बंद हो गया इसका। अब इसको मैं अच्छा सा शेप दे करके और इस पर ऑयल लगा करके थर्टी सेकेंड रखेंगे इसको, रेस्ट देंगे इसको। ये देखिए ये रख दिया मैंने, ये हो गए इसको, काफ़ी देर से रखा हुआ है ये। अब इसको हम हटाएंगे। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया ये, बहुत नरम हो जाएगा इस स्टेज पे आपका आटा। अब इसके हम ऑयल लगा करके एक सिलेंडर जैसा बना लेंगे। यहाँ मैं चार बन बना रही हूँ, तो मैं चार हिस्सों में काट लूँगी इसको। ये देखिए अब इसको ऐसे अंदर की तरफ टक करते हुए एक पेड़ा बना लेना है हमें स्मूथ सा। और पीछे की तरफ से ऐसे करेंगे इसको स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए ये ऐसे करके स्मूथ कर लेंगे इसको। ऐसे हम सारे बना लेंगे। ये मेरी बेकिंग ट्रे है, इस पर मैंने ऑयल ग्रीस करके बटर पेपर लगा दिया है। सारे मैं इसी तरह बना लूँगी और इस पर हम घंटे के लिए छोड़ देंगे। अब इसके ऊपर हम एग वाश करेंगे। एग वाश से कलर बहुत अच्छा आता है। ये जब बेक होंगे तो कलर बहुत अच्छा लेंगे। ये मैंने सब पे लगा लिया है। मेरे पास वाइट सफ़ेद तिल हैं, ये इस पर डाल देंगे। ये मैंने सब पे डाल दिए हैं। अब मैंने ओवन प्रीहीट कर दिया है 200 डिग्री पर 20 मिनट के लिए और 150 डिग्री पर मैं इसको बेक करूँगी 30 मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए। मैंने रख दिया है। ये बेक हो गए हैं। मैंने इनको निकाल लिया है ओवन से। अब मैं इस पर ऑयल ग्रीस करूँगी और ढककर छोड़ें इसको ठंडा होने के लिए। ये ठंडे हो गए। अब मैं इनको काट के दिखाऊंगी आपको। बहुत ही नरम बने हैं ये। ये देखिए कितने अच्छे बने। आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब के निशान को क्लिक करें और बराबर में जो बेल का आइकन है उसे दबाना ना भूलें। उससे आपको मेरी वीडियोस सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेंगी। रेसिपी पसंद आई हो तो एक ट्राई दें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़।